नमस्कार मैं हूँ साक्षी बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है तीन परवरी दिन शरीवार खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्कियों पर बिहार में निशुलक छाद्रवास में कराय ना मंग कर बिहार में सभी अस्पतालों में लगें सी-सी टीवी कैमरे आई-टी-ाई में कम अबधीवाले कोर्स के बार मिलेगा रोजगार बिहार में कई लोगों को बिरुजगारी भठते का मिलेगा लाब भारत बनाम इंग्लेंड टेस्ट मैच के पहले दिन यशश्वी जैस्वाल ने किया कमाल अब चलिए बढ़ते हैं विहार के अब तक की 25 बड़ी ख़वरों की ओर विस्तार से NMDC ने अप्रेंटिस के पदों पर निकाली भड़ती अप्रेंटिस के पदों पर National Mineral Development Corporation Limited ने भड़ती निकाली है इस भड़ती के तहट को 120 पद भड़े जाएंगे जिसमें Mechanic, Diesel, Electrician, Wilder, Mechanic और अन्ने पद शामिल है इस भड़ती के लिए इच्छो को मिद्वार www.nmdc.co.in श्लास करियर्स पर जाकर आविदन कर सकते हैं इस भड़ती के लिए मिद्वारों का चैयन Walk-In Interview के माध्यम से होगा इसके लिए अलग-अलग तिथी निर्धारित है आपको बता दी कि जो मिद्वार Mechanical Electrician और Feater Trade के लिए आविदन कर रहे हैं उनका Interview 22, 23 और 24 फरवरी को लिया जाएगा वहीं जो मिद्वार, Welder, Machinist, Mechanical, Motor, Vehicle के लिए आविदन कर रहे हैं तो उनका Interview 25 और 26 फरवरी को लिये जाएगे बिहार में निशुलक छात्रवास में कराये नामंकन बिहार में पिश्टा वर्ग इवर मती पिश्टा कल्यान वभाग के उरसे निशुलक छात्रवास में नामंकन कराया जा सकता है जन नायक करपूरी ठाकुर छात्रवास में निशुलक नामंकन कराया जा रहा है यहां नामंकर पाने के लिए छात्रवास के अधिक्षक से संपर्क किया जा सकता है वो भाग में टेलिफोन संख्या शुर्नेचे एक दो दो एक पांच चार शुर्नेचे पर संपर्क कर सकते हैं आपको बता दे कि यहां 15 किलो का अनाज मुफ्त में दिया जा रहा है इसके साथ ही ऑनलाइन स्मार्ट क्लास की भी व्यवस्ता है 24 गंटे बिजली की सुविधा है उसके लाबा लाइवरेरी की सुविधा भी है समय समय पर एक्सपर्ट छात्र और छात्राओं का मार्ग दर्शन करते रहते हैं बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे बाबा कोटेश्वर नाथ धाम मंदिर की यह बिहार में गया और जहानवाद के सीमावर्टी शेत्र बेला गंज प्रकंट में मौजूद काफी प्राश्रीन मंदिर है धार्मिक माननिताओं की वज़ज़ से यह मंदिर लोगों के बीच काफी प्रचलित है इसके दर्शन के लिए दूर-दूर से लोग पहुँचते हैं प्रचलित कथाओं के अनुसार वानसुर की बेटी उसा शुरी कृष्ण के पोते से प्रेम करती थी लेकिन शुरी कृष्ण को वानसुर अपना दुश्मन मानते थे इसी वज़र से उशा ने इस मंदर का नर्मान भगवान कृष्ण के पोते अनुरुद्ध को पाने के लिए कराया उसके बाद उशा और अनुरुद्ध की शादी हुई और इसी के बाद से इस मंदर में पूजा की परमपरा शुरू हुई लोगों की मानता है कि यहां सच्चे मंद से प्राथना करने पर उनकी इच्छाएं पूरी हो जाती है यहां का वातावरन बेहत ही शान्त है और धार्मिक परियतन के लिहास से सबसे बढ़िया है बिहार में सबी अस्पतार में लगेंगे CCTV कैमरे बिहार के सबी अस्पतार में अब CCTV कैमरे लगाए जाएंगे सवास्त विभाद ने हॉस्पिटल की मॉनिटरिंग सिस्टम को और बढ़िया करने के लिए ये फैसला लिया है सदर अस्पतार के बाद अनुमंडली अस्पतार में कैमरे लगने वाले है इसके बाद अस्पतार में डॉक्टर और नर्स की उपस्तिती के साथ ही इलाज की गतिवीदियों पर भी नजर रखी जाएगी वहीं अगर डॉक्टर इलाज में लापरवाही बरतते हैं तो उन पर कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि मिशन सुधार की तहत राज के अस्पतालोर में CCTV कैमरा अस्थापित किया जा रहा है स्वास्त विभाग के अपर मुख्य सचीव ने इससे लेकर आदेश जारी कर दिया है BPSC सिक्षक भटी फेज 3 परिक्षा को लेकर के के पाठक ने दी जानकारी BPSC सिक्षक भटी परिक्षा फेज 3 और इसके साथ ही 4 को लेकर के के पाठक ने जानकारी दे दी है वभाग के अपर मुख्य सचीव ने कहा है कि इससी महीने तीसरे चरण की परिक्षा का फॉर्म जारी होगा वहीं मार्श के महीने में परिक्षा का आयोजन किया जाएगा इसके बाद 4 चरण की भी बहाली होगी फिलहाल अगस्त के महीने को 4 चरण के लिए चुना गया है आपको बता दे के के पाठक ने किशन गंज में एक्जाम सेंटर का जाइजा लिया इसी दोरान उन्होंने ये जानकारी साचा की है आइटियाई में कम अबधिवाले कोर्स के बाद मिलेगा रोजगार बिहार के युवा आइटियाई में कम अबधिवाले कोर्स कर सकते हैं इसके बाद उन्हें रोजगार भी दिया जाएगा के कोर्स मातर 3 महीने और 6 महीने के लिए हैं इसके बाद यूवा सिधे रोजगार से जुर सकेंगे अधिक सिक्षा नहीं लेने वाले यूवा या फिर कम पढ़े लिखे यूवा ये कोर्स काफी आसानी से कर सकते और उनके लिए फाइदे मंद भी होने वाला है इन कोर्स में ट्रेनिंग के बाद बैंक होटल वीमा कमपनी या फिरनिजी कमपनी में नौकरी लेना आसान हो जाएगा इसके लिए राज के एक सौ उन्चा से और योगिक सिक्षरनस अंस्थान को अपग्रेट किया जा रहा है पत्ना में देश के पहले बापू टावर का हुआ निर्मान सी करेंगे 139 करोर की लागत से इसका नर्मान कार्य किया गया है यहां कई प्रकार की मूर्ती और कला कृतियों की प्रदर्शनी लगाई जाएगी इससे अहमदावार की फैक्ट्री में बनाया गया है बापू टावर का भवन गोलाकार है यहां तामबी की परत चमक बिखेर र में प्रवेश करेंगे प्रो कबड़ी लीग में पटना पाइरेट्स के कप्तान ने आगे की तैयारी की दी जानकारी प्रो कबड़ी लीग में पटना पाइरेट्स टीम के कप्तान रहे सच्छिन तनवर ने एटीवी के इंटर्व्यू के दौरान कई जानकारी साजा की दर दो मैच टाई हो गया था सचिन तनवर ने आगे की रनीती के बारे में चर्चा की है उन्होंने बताया है कि अब गिल्ली में होने वाला मैच खास होने वाला है इसमें कड़ी मेहनत के साथ मुकाबला करने की तैयारी हो रही है टीम आगे के मुकाबले के लिए तैयार है वहीं बिहार में जलदी क्रिशीवर ग्रामीन विकास बैंक की अस्थापना की जाएगी सहकारिता विभाग इस बैंक का संचालन करेगी इसके बाद किसानों को इससे फाइदा मिलेगा यहां असानी से मध्यम और लॉंग टर्म का रिंड मिल सकेगा फिलहार पूरे देश में इस बै खोले जाएंगे इसके लिए किसानों को आधूनिक खेती में लाव मिलेगा इसके साथ ही उन्हें पुंची भी मिलेगी विहारी पैशान में आज हम बात करेंगे दुलारी देवी के बारे में दुलारी देवी एक भारती कलाकार और चित्रकार है जो मिथला कला परंपरा में काम कर रही है वे मधुवनी की कचहनी और भर्नी दोनों शैलियों का अभ्यास करती है उनके कामों को इंद्रा गांधी रास्टिय मुक्त विश्व विद्याले में मैथली भासा में पाठ्ष क्रम सामगरी के हिस्से के रूप में चुतरित किया गया है साल 2005 में उनके नाम को नरिंद्र नारायन सिन्हा के उड़ से मधुवनी कला में पारंपरिक इमेजरी के उपियोग पर केंद्रित कर प्रदशनी के हिस्से के रूप में क्यूरिट किया गया वही साल 2010 में देवी और कई अन्य लोग कलाकारों ने अपनी कला में आदिवाशी लोग कथाओं को दर्ज किया जिसे प्रकाशक तारा बुक्स ने सिल्क स्क्रीन प्रिंट की मात्रा में सन एंड मून शिर्सक से संकलित किया वही साल 2018 में हेलिकॉप्टर में एक गाउं में पहुशने वाले प्रधानवंत्री नरेंद्र मोदी शिर्सक वाली उनकी पेंटिंग सैन फ्रांसिसको में एशियाई कला संग्रहाले में मधुवनी कला की एक क्यूरिट प्रदर्शनी का हिस्सा थी साल 2021 में वो कला में उनके यूगदान के लिए भारसरकार द्वारा दिये गए नागरिक सम्मान पदमश्री की प्राप्त करता थी साल 2012 में स्टेट ओफ बिहार एवोर्ट फॉर एक्सलेंट इन आर्ट से भी उन्हें नवाजा गया बिहार में शराब के इस मामले में अब बाइक नहीं होगी जब्त बिहार में शराब मामले को लिकर पटना हाई कोट ने फैसला सुनाया राच में शराब बंदी है फिलहाल बाइक के पीछे बैठे वेटे के पास अगर शराब मिलता था तो बाइक को जब्त किया जाता था लेकिन इस मामली में बाइक चालग को अगर जानकारी नहीं है तो ऐसे इस्थिती में अब वाहन को जब्त नहीं किया जा सकता है इसके साथ वहां चालक पर किसी भी प्रकार की कोई कारवाई नहीं होगी उन्हीं कोई भी सजार नहीं दिया जा सकेगा गोपाल गंज में एक महिला के नाम से पंजिकृत बाइक के पीछे बैटे वैक्ति के पास 13 लीटर शराप था उसके बाद बाइक को जब्त कर लिया गया पटना परिक्षा समीती ने अलग-अलग सिक्षन संस्थानों में संचालित होने वाले नए सत्र के लिए अधिसूचना जारी की है जीयलिद बिहार डॉट कॉम पे आविदन की प्रक्रिया जारी है 15 फरवरी तक अभियर्टी ओनलाइन मोड में अपना एप्लिकेशन सब्मिट कर स आजा सकेगा बिहार में कई लोगों को बिरुजगारी भत्ते का मिलेगा लाव बिहार में कई लोगों को बिरुजगारी भत्ते का पाइदा मिलेगा महात्मा गांधी रास्ट्रिये ग्रामीन रुजगार गैरेंटी यूजनों की बिहार बिरुजगारी भत्ता नियमावली 2024 को जारी किया गया फिलाल इसमें सुधार के प्रस्ताओं को आमंत्रित किया गया है वहीं जल्द ही क्याबिनिट में भी से मंजूरी मिल जाएगी इसके बाद मंजरेगा में काम नहीं मिलने पर विरुजगारी भत्ते का फायदा लिया जा सकेगा आपको बता दे कि ग्रामीन विकास विभाग ने 15 दिनों में काम नहीं मिलने पर विरुजगारी भत्ते का प्रावधान किया है दूसरी और वित विभाग ने भी इसकी मंजूरी दे दी है गेंदबाज मुकेश कुमार की लेडी लखने बदली किस्मत विहार के मुकेश कुमार ने 220 और वरंडे के पत्नम में दूसरे मैच में शामल हुए उसके बाद गुपाल गंच में लोगों में खुशी की लहट दौर गई है सभी का कहना है कि लेडी लखने मुकेश कुमार को सफलता दिलाई मालूम हो कि साल 2023 में मुकेश ने दिव्या सिंग के साथ शादी की थी और इसके बाद वो काफी मेहनत कर रही है पिशले साल वो वेस्ट अंडीज के दौरे पर भी थे उन्हें टेस्ट वन डे और टी ट्वेंटी में भार्टिये टीम में चुना गया पश्यमी विख्षोब के कारण बारिश की संभावना तीन फरवड़ी के बाद प्रदेश के कई हिस्सों में मौसम को लेकर थोड़ी बहुत बदलाव देखनी को मिल सकते हैं ये बदलाव पश्यमी विख्षोब के कारण हो सकती है इस कारण आने वाले दो से तीन दिनों मे कई जगों पर आंशिक बादल चाय रह सकते हैं इसके साथ ही पत्ना समेट प्रदेश के कई जगों पर हलका कोहरा और तराई वाले इलाकों में बहुत घना कोहरा चाया रहेगा हालंकि मौसम विभाग के मुदाबिक आज का मौसम शुश्क रहने वाला है प्रदेश का अधिक तम तापमान 22 से 24 और 24 से 26 डिगरी के बीच में रह सकता है वहीं न्यूंगतम तापमान 8 से 10 डिगरी के बीच रहने का अनुमान लगाया गया है बीपीसी परिक्षा की दूसरे शिर्ण का सप्लिमेंटरी डिजल्ट जारी विहार लोग सेवा आयोग ने सिक्षकभर्ती परिक्षा फेज 2 का सप्लिमेंटरी डिजल्ट जारी कर दिया है आपको बता दे कि फिलहाल पिश्रा और अती पिश्रा वर्ग के अंदर आने वाले छात्र और छात्राओं के लिए रिजल्ट जारी हुआ है इसमें 749 परिक्षाटियों को सफलता मिली BPSC ने प्राचारे के चार पत के लिए एक्जाम के रिजल्ट की घोशना की है समाजिक विज्ञान में 78, गनीत में 7, विज्ञान में 77 और हिंदी और अंग्रेजी में 89 अभियर्थियों का चयन हुआ बिहार लोग सेवा आयों की आधिकारिक वेबसाइट पर परिक्षाटि अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं RBI ने Paytium Bank की कई सर्विस पर लगाई रोक RBI ने Paytium Bank की कई सर्विस पर 29 फरवरी के बास से रोक लगा दी है उसके बाद यूजर Paytium Payment Bank का वालेट यूज नहीं कर पाएंगे वहें केंद्रे Bank ने यूजर्ज को 15 मार्च तक का समय दिया है वालेट के अलावा अगर आपका फास्ट टैग बीटियम पेमिन्ट बैंक से लिंक है तो इसे रिचार्ज नहीं कराया जा सकेगा बैंक का गिफ्ट कार्ड या अन्य कई तरह के सर्विस का यूजर इस्तिमाल नहीं कर सकेगे अकाउंट से कोई नया ट्रांजिक्शन भी नहीं हो सकेगा लेकिन पहले की तरह आप उनलाइन पेमेंट कर सकते हैं और यूपियाई के ज़रिये रिचार्ज भी करना काफी आसान है जद्यू से अलग होने के बाद पहली बार उपेंद्र कुश्वाहा ने नितिश कुमार से की मुलाकाद की है इस दौरान उन्होंने CM को NDA में वापसी को लेकर बढ़ाई दी उपेंद्र कुश्वाहा ने नितिश कुमार को फूल भेंट किया और शुपकाम नाए दी द्रसल जद्यू संसद्य बोद के अध्यक्ष रहते वे इन्होंने RGD और जद्यू की गदबंधन पर सवाल उठाया था उसके साथ ही उन्होंने GDU से अलग होकर अपनी पार्टी बनाई मालूम होके कुश्वाहा कि पार्टी RLDA NDA का हिस्सा है पुर्व मुक्हे मंत्री जीतनराम मांची ने की दो मंत्री पद की मांग बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री जीतनराम मांची ने NDA की नई सरकार में दो मंत्री पद की मांग की है जीतनराम मांची ने कहा है कि निर्दलियों को मन शाहा वभाग दिया जा रहा है हम पाठी के अनिल कुमार सिंग को मंत्री बनाने की हम पाठी ने मांग की है पुर्व सीयम ने कहा है कि इसको लेकर उन्होंने सीयम नितीश कुमार अमित शाह नित्यानंद राय सहित कई नेताओं से बाद शीट की है विहार में मंध्री मंधर्व के विस्तार को लेकर समराड चौदरी ने दी जानकारी विहार में नई सरकार का गठन हो चुका है लेकिन मंत्रियों के बीच विभाग का बटवारा नहीं हुआ है इसा लेकर बिहार के उप मुख्य मंत्री समराट चौदरी ने कहा है कि जल्दी ही ये काम पूरा किया जाएगा CM नितीश कुमार को ये काम करना है इधर अर्विंद केजरिवाल को समन भेजे जाने पर समराट चौदरी ने कहा है कि ब्रस्ट अचारी नहीं बच सकते है जार्खन के नई मुख्य मंत्री बने चमपाई सोरेन चमपाई सोरेन ने जार्खन के नई मुख्य मंत्री के तौर पर शपत ली है ये जहारखन के बारवे CM है, इनके साथ आलमगीर आलम और सत्यानंद भोकता ने भी मंत्रीपत की शपत ही है आपको बता दे कि हेमन सोरेन ने बुद्वार को मुख्य मंत्री के पत से इस्तिफा दे दिया था और इसके बाद चमपाई सोरेन को विधायक दल का नीता चुना गया इधर हेमन्त सोरेन को पांच दिन की E.D. रिमांड पर भीजा गया है PM LA की विशेश अदालत ने ये फैसला सुनाया है हालंकि E.D. ने जारखन के पूर्व सीम के लिए 10 दिन की रिमांड मागी थी भारत बनाम इंगलेंड टेस्ट मैच के पहले दिन ये शेश्वी जैस्वाल ने किया कमाल इंडिया बनाम इंगलेंड के पांच मैच के टेस्ट सिरीस का दूसरा मुकाबला विशाखा पटनम में खेला जा रहा है शुक्रवार को मुकाबले का पहला दिन रहा इसमें ये शेश्वी जैस्वाल ने शतक जर कर सभी का दिल जीत लिया ये शेश्वी 189 रन बना कर नाबाद रहे उसके बाद आर अश्विन के साथ मिलकर ये अपनी पारी को आगे बढ़ाएंगे भारत ने आखरी के सेशन में तीन विकेट खोए और 111 रन हासिल किये रजीत पाटिदार और आल राउंडर अक्षर पटेल ने बरी पारी नहीं खेली भारत के इतिहास में आज की तारीक है बेहत खास बनारस हिंदू विश्व विद्याले की शुरुवात 1916 में आज़ी के दिन हुई थी मुंबई से कोडला के बीच भारत की पहली बिजली संचालित श्रेन सेवा साल 1925 में शुरू हुई भारत के पहले दुनिया के सबसे बड़ी कोईला अधारित उर्वरक सहियत रखी 1970 में तल्चर में अधार्शिला रखी गई भारतिय नौ सेना की पहली पर्मानु संचालित पंजिबी आई एनस चक्र को 1988 में सैन बेरे में शामल किया गया भारतिय राज जमू और कश्मीर में 1999 में डेमोक्रेटिक जंता दल का पुनरुदार हुआ भारतिय कमपनी की 11 खरब क्यूबिक फीट गैस का भंजार तीन फरवरी साल 2008 को इरान के तटिय शेत्रों में मिला था अब इनेत्री शिल्पा सुटिने साल 2009 में राजस्थान रॉल्स की हिस्सेदारी खरीती और तीन फरवरी को ही साल 2018 में भारत ने चौथी वार अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था तीन फरवरी के दिन को वन अगनी सुरक्षा दिवस के सापताहिक उत्सव के रूप में मनाया जाता है वारल खबर में आज हम बात करेंगे दावे किये जा रहे हैं लोगसभा चुनाओं की तारीख के बारे में इंटनेट के इस जमाने में सोशल मीडिया पर ऐसी खबरे हैं जो वारल हो जाती है लेकिन सभी सच हो ये जरूरी बिलकुल भी नहीं है अब इसी करी में हमें लोगसभा चुनाओं को लेकर एक और वारल होते मेसज़ की जानकारी मिली इस मेसज के ज़र ये लोगसभा चुनाओं की तारीखों को लेकर दावा किया जा रहा है इस दावे के तहट कहा जा रहा था कि 16 अप्रेल 2024 से लोगसभा का चुनाओं शुरू होगा और 16 मार्च तक ही टिकट का वितरन कर दिया जाएगा लेकिन जब हमने इस वारल होते वे खबर की पहचान की तो हमने पाया कि P.I.B. रे दावा की जा रहे इस मेसज को पूरी तरह से फर्जी करार दे दिया है उसके साथ ही कहा है कि चुनाओ आयोग दोरा आने वाले लोगसभा चुनाओं को लेकर ऐसे किसी भी तारीक का अलान नहीं हुआ है सेन सेक्स चार सो चालिस अंक तक उशला निफ्टी 21,000 के उपर क्लोज भाटी शेर बाजार में सप्ता के आकरी कारुबारी दिन तेजी देखने को मिली रिकॉर्ट उचाई चुने के बाद बाजार बंध हुआ सेन सेक्स चार सो चालिस अंक तक उपर चड़ा रहा ये 72,085 पर क्लोज हुआ जबकि निफ्टी 156 अंक चड़कर 21,000 से अधिक पर पहुँचकर क्लोज हुआ निफ्टी के 50 में से 49 शेरों में तेजी देखने को मिली है वहीं सेन सेक्स के 30 में से 20 शेरों की खरीदारी हुई इधर मिट माप में करीब एक प्रतीशत का उच्छाल दिखा गया हम प्रतीदिन आपसे 5 ऐसे जरूरी सवाल और उनके जवाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलीस दारोंगा समेट SEC जैसे अन्य प्रतियोगी परिक्षाओं में कामाएंगे सवाल इतिहास, भिहार स्पेशल, विज्ञान, करिंट अफिर्स और भुगोल से रहेंगे पूशे गए पाचो सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया है ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारा पहला सवाल है किसने भार्टिये जनसंचार संस्थान यानि की IIMC को दीम्ड विश्व विद्याले घोशित किया A. संस्कृती मंत्राले B. सिक्षा मंत्राले C. राष्टपती और D. ग्रिविभाग इसका सही उत्तर है सिक्षा मंत्राले अगला सवाल है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने कहां पर भारत अमेरिका वानिच मंजल के सम्मेलन में भाग लिया एक गुजरात भी महरास्टर सी नई दिल्ली आफिजी पटना इसका सही उत्तर है नई दिल्ली खेलो इंडिया विंटर गेम्स दोहजार चौबस के चौथे संस्करन का आयूजन कहां किया जाएगा A. लेह B. लदाग C. कश्मीर या फिर D. शिमला इसका सही उत्तर है लेह बिहार में साइमन कमिशन के कुछ सदस्य महराजा का आतित्त स्विकार करने कहां पहुँचे थे A. जुम्राव B. बितिया C. पटना या फिर D. मोतिहारी इसका सही उत्तर है जुम्राव बिहार में मुझपरपूर में नमक सत्याग्रह की शुर्वात कब हुई A. 15 अप्रेल उनीसोतीस B. 5 अप्रेल उनीसोतीस C. 9 अप्रेल उनीसोतीस या फिर D. 7 अप्रेल उनीसोतीस इसका सही उत्तर है 7 अप्रेल उनीसोतीस बीते दिन हमारी ओर सी पूछे गए सवाल का आप लोगों में से कई लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन में दिया और जिन्होंने हमारी द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है राजकिशोर महतो, पंकच कुमार दास, मंजे कुमार, सुकुमार सिंग, वेद प्रकास सिंग, मुहम्मद शाकीर, हुसैन, कृती कुमारी, नवल किशोर जह, असनेहा कुमारी, कृष् कुमार यादव, अती, खान, विवेक, मिश्रा, इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर, आज का हमारा सवाल है आपके अनुसार चल रहे भारत बनाम इंग्लैंड के दूसरे टेस्ट में, किसका पलरा भारी नजर आ रहा है, आप अपना जवाब हमें कमेंट में लि चानल को लाइक और सब्सक्राइब करें, और अगर आप फीस्बुक से दीख रहे हैं तो पीज को फॉलो करना ना भूले, धन्यवाद